अहमदाबाद की सेशन कोर्ट से दिल्ली के सीएम Arvind Kejriwal को मानहानि मामले में राहत नहीं मिल रही है। दरअसल सत्र न्यायालय ने Arvind Kejriwal की अर्जी खारिज कर दी, जिसमें गुजरात विश्वविद्यालय की ओर से दाखिल मानहानि मामले में कोर्ट के समन को रद्द करने की गुहार लगाई गई थी। बता दें कि दिल्ली के मुख्यमंत्री और आम आदमी पार्टी के संयोजक Arvind Kejriwal और आपके राज्यसभा सांसद Sanjay Singh के खिलाफ प्रधानमंत्री Narendra Modi की डिग्री के मसले पर विवादित बयान देने का आरोप है। समन रद्द करने के लिए दोनों आरोपियों की अर्जी खारिज कर दी गई है। अहमदाबाद जिला अदालत में मजिस्ट्रेट JM Brahmbhatt की कोर्ट ने दोनों नेताओं को समन किया था। इस मामले की सुनवाई और फैसला शीघ्र करने के लिए गुजरात High Court ने अहमदाबाद जिला अदालत के मुख्य जज को एक जज नियुक्त कर मामले की सुनवाई विशेष तौर पर कराने को कहा था। इसके बाद 6 सितंबर को सुनवाई शुरू हुई और 8 सितंबर को पूरी हो गई। बता दें कि गुजरात विश्वविद्यालय ने इन दोनों नेताओं की विवादास्पद टिप्पणियों को अपमानजनक बताते हुए आपराधिक मानहानि का मुकदमा दायर किया था। दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal ने अप्रैल 2016 में केंद्रीय सूचना आयोग को एक पत्र लिखकर पीएम Modi की शैक्षिक योग्यता से जुड़ी जानकारी सार्वजनिक करने की मांग की थी। उन्होंने पत्र में लिखा कि इस मुद्दे पर किसी भी तरह के भ्रम को दूर करने के लिए डिग्री को सार्वजनिक किया जाना चाहिए। इसके बाद मुख्य सूचना आयुक्त ने gujarat university से पीएम Narendra Modi की डिग्री के बारे में जानकारी मुहैया कराने के लिए कहा था। यूनिवर्सिटी ने सूचना आयोग के इस आदेश को High Court में चुनौती दे दी थी। High Court ने 31 मार्च के सूचना आयोग के आदेश को रद्द करते हुए Kejriwal पर 25,000 रुपये का जुर्माना लगा दिया था।